आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो है बहुत ही मज़ेदार भी और साथ ही सिर्फ 200 ग्राम चिकन से बनने वाले इतने सारे स्नैक के आप इनको रख सकते हैं पूरे एक महीने और जब आपका दिल करे आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो tasty और आसान सी रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो आप अपनी पूरी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार सी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले यहाँ पर हमने गैस पे पैन रखा है, इसमें डालेंगे 2 से 3 टेबल स्पून ऑयल। ऑयल के गर्म होने के बाद यहाँ पर डाल देंगे 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। हल्का सा इसको भून लेंगे। लहसुन अदरक के भुन जाने के बाद यहाँ पर डाल देंगे एक बड़ा प्याज, इसको बारीक चॉप कर लिया है। प्याज को यहाँ पर सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे करीब 1 मिनट तक। प्याज यहाँ पर सॉफ्ट हो गया है तो इसमें डाल देंगे गाजर, जो कि हमने बारीक चॉप कर ली है और यहाँ पर हमने एक बड़ी गाजर ली है। अगर आपके पास छोटी गाजर है तो 2 मीडियम साइज की गाजर ले लें। गाजर को भी कुछ देर तक इसके साथ फ्राई करेंगे। गाजर को कुछ देर तक यहाँ पर हमने फ्राई किया है। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा शिमला मिर्च, जिसको बारीक चॉप कर लिया है। सब्जियाँ आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ले सकते हैं या फिर आप और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। तो शिमला मिर्च को भी यहाँ पर कुछ देर तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको आधा आधा मिनट फ्राई कर रहे हैं सब्जियों को। सब्जियों को इस तरीके से फ्राई करने से क्या होता है कि जो भी स्नैक हम बनाते हैं उसमें पानी नहीं छूटता है, क्योंकि सब्जियों का पानी यहाँ पर सूख जाता है। अब यहाँ पर डाल देंगे 1 कप बारीक कटा हुआ बंद गोभी, जिसको पत्ता गोभी भी बोलते हैं। इन सब्जियों को डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ेगा और इसकी क्वांटिटी भी डबल हो जाएगी। और इसको यहाँ पर इसके साथ सब्जियों के साथ फिर से हम आधा मिनट के लिए इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो कितनी ज़बरदस्त लग रही हैं यहाँ पर हर कलर की सब्जियाँ। अब यहाँ पर डाल देंगे हम चिकन, जो कि हमने 200 ग्राम चिकन लिया था और इसको हमने यहाँ पर हाफ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर इसको बॉईल कर लिया है, इसको शेड कर लिया है। ये डाल देंगे, अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर डालते हैं कुछ मसाले जो कि बहुत ही बेसिक से जाएंगे, कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं जाएंगी और उसके बावजूद भी बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर डाल देंगे हम 1 टीस्पून मिक्स हर्ब। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर ओरिगानो ले सकते हैं, अगर वो भी नहीं है तो आप यहाँ पर फिर इसको स्किप कर दें। लेकिन पिज़्ज़ा वगैरह के साथ अक्सर ये आती है तो ये ज़रूर डालें, जिससे इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। 1.5 टीस्पून डाल देंगे यहाँ पर हम कुटी हुई लाल मिर्च। मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून लेंगे यहाँ पर काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाला और यहाँ पर लेंगे हम 1 टीस्पून भर के लिया है यहाँ पर हमने नमक। नमक और मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से आप यहाँ पर एडजस्ट कर लें। 1 टेबल स्पून यहाँ पर ले लेंगे हम विनेगर। आप चाहे तो यहाँ पर नींबू का जूस भी ले सकते हैं। और 1 टेबल स्पून यहाँ पर लेंगे हम सोया सॉस। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सभी चीज़ों को हमने यहाँ पर मिक्स कर दिया है, देखें आप यहाँ पर। और हमारा यहाँ पर चिकन का मसाला और वेजिटेबल का मसाला बनकर तैयार है। अब यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और इस मसाले को ठंडा होने देंगे।
अब यहाँ पर लिए हैं हमने 4 बड़े आलू, जो कि वज़न से आप देखेंगे तो ये करीब 600 ग्राम आलू हैं। तो आलू हमने यहाँ पर बॉईल कर लिए हैं। अब इनको यहाँ पर हम मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इन्हें ग्रेट भी कर सकते हैं। आलू को अच्छी तरह से यहाँ पर हमने मैश कर लिया है। अब जो हमने मसाला बनाकर रखा था वो इसमें डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पर डाल देंगे हम 4 ब्रेड के स्लाइस लिए हैं हमने, जो कि फ्रेश हैं, और इसको हमने यहाँ पर मिक्सी के जार में डालकर इस तरीके से ग्राइंड कर लिया है। आपके पास अगर ब्रेड क्रम है सूखे वाले तो आप यहाँ पर फिर आधा कप ले लें, और अगर आप इस तरीके से फ्रेश बना रहे हैं तो 4 ब्रेड के स्लाइस लेकर इस तरीके से उनको ग्राइंड कर लें। चीज़ों को हाथों से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर जो बनकर यहाँ पर रेडी है एकदम, और आप देख सकते हैं कि एकदम ये लूज़ नहीं है, एकदम थिक सा है, टाइट सा है। तो इस तरीके का होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये कुछ पतला है तो आप इसमें 2 ब्रेड के स्लाइस और डाल सकते हैं। और नमक और मिर्च यहाँ पर टेस्ट कर लें, अगर अपने हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट कर लें। अब यहाँ पर इसको चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसमें से लेंगे हम थोड़ा सा पोर्शन, हाथ से इसको इस तरीके से चिकना करेंगे, इस तरीके से इसको रोल करेंगे। देखिए यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से कर लिया है। जो यहाँ पर इस तरीके से इसके सिरे हैं उसको इस तरीके से दाब दें ताकि एकदम इक्वली बराबर बने। और आप देख सकते हैं कि कैसे वेजिटेबल इसमें दिखाई दे रही हैं और कितना देखने में ही अच्छा लग रहा है। तो इसे एक ट्रे में रखते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर रोल बनकर तैयार है और इतने मटेरियल में हमारे यहाँ पर हुए हैं 45 रोल बनकर तैयार। तो अब इन्हें चलिए कोट कर लेते हैं। इसकी कोटिंग भी बहुत ही ज़बरदस्त है और इससे एक अलग टेस्ट आता है। अब एक बोल में लिए हैं हमने यहाँ पर 4 टेबल स्पून दही, आधा छोटा चम्मच डालेंगे इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च, क्वार्टर टी स्पून डाल देंगे इसमें हम नमक और 3 टेबल स्पून डाल देंगे इसमें हम कॉर्नफ्लावर। पहले यहाँ पर इनको हम मिक्स कर लेंगे। दही और कॉर्नफ्लावर को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब थोड़ा पानी डालेंगे क्योंकि ये काफ़ी थिक है। हमें इसे बहुत ज़्यादा रनी नहीं रखना है, इसको थोड़ा इस तरीके से रखना है कि कोटिंग उस पर जो रोल है उस पर अच्छे से कोटिंग आ जाए। तो देखिए यहाँ पर हमने इसकी कंसिस्टेंसी जो है इस तरीके से रखी है। तो ऐसी कंसिस्टेंसी यहाँ पर होनी चाहिए। अब यहाँ पर इसमें डालेंगे हम एक रोल, उसको इस तरीके से चम्मच से कोटिंग करेंगे। करने के बाद इस तरीके से एक फोर्क लेंगे और उसको ब्रेड क्रम में डाल देंगे। दूसरे हाथ से इसको इस तरीके से कोट कर देंगे और इसे ट्रे में रखते जाएंगे। सभी रोल यहाँ पर देखें यहाँ पर कोट हो चुके हैं। अब इस पॉइंट पर आप इस ट्रे को उठाकर फ्रीज़र में रख सकते हैं और जब ये अच्छे से सेट हो जाए तो उसके बाद आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालकर पूरे महीने के लिए इसको स्टोर कर सकते हैं। और जब आपका दिल करे तब आप इनको निकाल कर 15 से 20 मिनट पहले और इनको फ्राई कर सकते हैं, जिससे आप इसे पूरा महीना इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो जायका है उसमें तब्दीली बिल्कुल भी नहीं आएगी। ऑयल यहाँ पे गर्म होने के लिए रख दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। पहले ऑयल को इस तरीके से तेज़ होने देंगे, फिर उसका फ्लेम मीडियम कर दें ताकि ये ऊपर से जले नहीं और इसमें बहुत अच्छा कलर आए। करके इसमें सभी रोल डालते जाएंगे।
बिना हिलाए इनको अभी सिकने देंगे करीब 1 से 1.5 मिनट, और उसके बाद इसको यहाँ पर इस तरीके से पलटना शुरू कर देंगे ताकि सब पर इक्वली कलर आ जाए। और करीब 2 से 2.5 मिनट बाद इस तरीके से चलाते हुए हर तरफ से इक्वली इनको फ्राई कर लेंगे 4 से 5 मिनट। 4 से 5 मिनट हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार से हमारे यहाँ पर देखें स्नैक बनकर तैयार है, जो कि आपने देखा कि इसमें बहुत सारी वेजिटेबल भी हैं और सिर्फ 200 ग्राम चिकन से यहाँ पर हमने 45 रोल बनकर तैयार हुए हैं। तो एक मज़ेदार और आसान सी रेसिपी आप अपने घर में बनाएं और अपने काम को आसान करें, जो कि माह रमज़ान में जो है इबादत का महीना होता है और इस महीने में जो है जितना टाइम हो सकता है आप बचाइए और इसको बना कर रखें, स्टोर करके रखें। और इफ्तार में भी आपको ये नहीं कि टाइम की वजह से आप स्नैक नहीं बनाएंगे, तो आप ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें और अपना बहुत सा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह।